हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का। आज हम बनाएंगे मीठे में शाही टोस्ट। तो आपके पास घर में कोई भी मीठा पड़ा हो, जैसे बर्फ़ी या खोए की कोई भी मिठाई पड़ी हो, आप ले सकते हैं उससे। ये देखिए, इस तरह मैंने ये रोल लिए हैं और इसके हम जो चांदी का वर्क है इसे हटा देंगे, इसे बाद में यूज़ करेंगे। और थोड़ा सा गर्म दूध लिया है, उसमें हम इसे डिप कर देंगे। इस तरह से थोड़ा तोड़ देते हैं ताकि अच्छी तरह से डिप हो जाए और ये सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए, बस इसे थोड़ी देर हम इसमें भीगा रहने देते हैं। और अब हमने ये दो Bread Slices लिए हैं, इसके हम कॉर्नर हटा देंगे इस तरह से। आप चाहें तो वाइट ब्रेड भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। और अब देखिए, इन दोनों स्लाइसेस के हम चार टुकड़े कर लेंगे इस तरह से, सेंटर में काट के इस तरह से बराबर बराबर हमने ये पीसेस बना लिए हैं। और अब हम इसके लिए एक शरबत तैयार करेंगे। तो उसके लिए हमने एक पैन में ये चार चम्मच चीनी ली है। आप चीनी ज़्यादा या कम ले सकते हैं जितना आपको शरबत बनाना है। और उतना ही हमने इसमें पानी डाल दिया है। और इसकी चाशनी नहीं बनाएंगे हम, बस इसको थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे चीनी को इस तरह से। ये देखिए, ये देखिए उबलने लगी है ये। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़े से केसर के धागे इस तरह, जिससे इसका कलर अच्छा आ जाएगा और थोड़ी खुशबू भी अच्छी आएगी चाशनी में से। और अब ये देखिए उबल गई है और सारी चीनी मेल्ट हो गई है। इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा इलायची पाउडर इस तरह। और बस ये हमारा शरबत तैयार है। क्योंकि चाशनी नहीं बनानी, बस हमने इसे मेल्ट होने देना है। ये उबाल आ गया है, गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। और अब एक पैन में हमने ये ऑयल गरम करा है, आप चाहे तो घी भी ले सकते हैं। और ये जो ब्रेड के पीसेस थे इसे डाल देंगे इस तरह से। और अब हमने इसे फ्राई करना है एकदम क्रिस्पी। ये देखिए, इसे सॉफ्ट नहीं रखना, हमने थोड़े क्रिस्पी करना है इसे, तो इसे डार्क होने देंगे हम। थोड़ा उलट पलट लें ताकि जल ना जाए आपके ये ब्रेड पीसेस इस तरह से। ये देखिए, और इसका एक कलर बड़ा अच्छा आ जाएगा ब्रेड का जब ये पूरी तरह से फ्राई हो जाएंगे। ये देखिए, बस इस तरह कलर आ जाए तो आप इसे निकाल लें। अगर आपको लाइट कलर रखना है तो आप लाइट कलर भी इसका रख सकते हैं इस तरह से। ये देखिए, अच्छे खासे ये ब्राउन हो गए हैं और अब हम इसे निकाल लेते हैं इस तरह। ये देखिए, दोनों साइड से हो जाने चाहिए। बस इसी तरह हम दूसरा भी बैच इसमें फ्राई कर लेंगे। ये देखिए कलर कितना सुंदर आ रहा है और अच्छे लग रहे हैं काफ़ी, एकदम क्रिस्पी हो गए हैं ये। इसी तरह दूसरा बैच भी हम तैयार कर लेंगे। और अब हम इसे छन्नी पर रख देंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए इस तरह से। ये देखिए, ये हमने सारे बना लिया। अब इसको चाशनी में डाल देंगे इस तरह से। ये देखिए, बस सारे पीसेस डाल देते हैं अच्छी तरह से ताकि ये इन रस में ये अच्छी तरह से भीग जाएं। क्योंकि हमने इन्हें ज़्यादा मीठा नहीं बनाना, क्योंकि हमने बर्फ़ी भी यूज़ की है, तो इसलिए हमने इसको हल्का सा ही रखना है। ज़्यादा देर तक इसे नहीं रखेंगे इसके अंदर ताकि ज़्यादा इसमें चाशनी ना आ जाए। तो बस ये देखिए, और इसे अब पलट देंगे हम ताकि दूसरी तरफ से भी ये थोड़े से मीठे हो जाएं इस तरह। ये देखिए, हल्के हल्के ये मीठे हो गए हैं।
ये हमने थोड़े से लाइट भी रखे हैं और थोड़े से डार्क भी रखे हैं। बस इस तरह से थोड़ी चाशनी है वो अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाएगी, ये कोट हो जाए और इसमें अच्छी तरह से रस चला जाए। और ये जो बर्फ़ी हमने भिगोई थी दूध में, रोल जो थे, उसको भी हम इस तरह से मिक्स कर देते हैं। अगर आपके पास बर्फ़ी या घर में नहीं है तो आप इसके ऊपर आइसक्रीम आती है ना, सॉरी कुल्फ़ी आती है ना वो पिस्ता वाली, वो भी आप इस तरह मेल्ट करके अच्छी तरह से उसका पेस्ट बना लें और वो भी इस पर लगा सकते हैं। वो भी काफ़ी टेस्टी लगती है पिस्ता कुल्फ़ी भी। ये देखिए, बस अब हम टोस्ट लेंगे, वो जो टोस्ट हमने फ्राई किए थे इस तरह रखेंगे और इसके ऊपर लगा देंगे हम ये मिक्सचर। और इसके ऊपर थोड़ा सा हमने काजू और बादाम का पाउडर डाल देंगे इस तरह से। और वो जो हमने चांदी के वर्क हटाए थे साइड में आप इसे लगा सकते हैं। ये देखिए, बस ये हमारी डिश तैयार है। ये खाने में बेहद टेस्टी लगती है। बरसातों में तो इसका आनंद लें और इसे बनाइए, बन भी जल्दी जाती है और इजी भी है और खाने में भी काफ़ी टेस्टी लगती है। मैं दोबारा मिलती हूँ, बाय।